Welcome to Star IQ. Star IQ की वीडियो प्लेटफॉर्म पे आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। आज 7 अगस्त 2023 के haryana current affair इस पार्टिकुलर वीडियो में हम पढ़ने वाले हैं। आइए सेशन की करते हैं शुरुआत। अगर आपने अभी तक Star IQ channel को सब्सक्राइब नहीं किया है तो कर लीजिएगा, अपने दोस्तों को भी शेयर जरूर करिएगा इस पार्टिकुलर यूट्यूब चैनल को। दोस्तों अगर आप 7 महीने के करंट अफेयर चाहते हैं तो Star IQ application को डाउनलोड करना, वहां पे आपको जनवरी से जुलाई तक के haryana current affair का पीडीएफ और बाइलिंगुअल में मिल जाएगा, ई बुक मिल जाएगा एक्चुअली। अच्छा, सबसे बड़ा एक एहतियात बरतने वाला समय है वो ये है कि आई फ्लू या कंजक्टिवाइटिस, ये इसके लक्षण हैं फिलहाल के लिए। ऐसा कि आंख लाल हो रही है या गुलाबी हो रही है, या यूं समझिए आंखों से पानी बहुत ज़्यादा बह रहा है, आंखों में यूं महसूस हो रहा है जैसे कुछ दाने से डाल दिए हो, किरकिरा सा महसूस हो रहा है, आंखों में जलन या खुजली बहुत हो रही है, एक गाढ़ा पानी डिस्चार्ज जैसा हो रहा है, स्वेलिंग आ रही है, या मॉर्निंग में जब आप उठ रहे हैं तो आंख, आपको आंखें आपकी चिपी चिपी महसूस हो रही है, तो समझिएगा ये आई फ्लू के लक्षण हैं। इस बात को ध्यान रखिएगा, आई फ्लू किसी के आंखों में देखने से नहीं फैलता है, ये एक मिथ है, ध्यान रखिएगा। Eye flu actually bacteria, virus और एलर्जी इनसे हो सकता है। तो एक्चुअली किसी अगर पर्सन को आई फ्लू हुआ है, देखने से नहीं लेकिन उसको छूने से जरूर हो सकता है। तो ऐसे पर्सन को आइसोलेट रहना चाहिए एक्चुअली, और ऐसे पर्सन को आपको भी थोड़ी दूरी बना के रखनी चाहिए, उसके साथ खाने से या उसके कपड़े पहनने से, या कोई लड़की है मान लो तो उसका यूज़ किया हुआ काजल, आईलाइनर जो भी है वो सेम यूज़ कर लो। वैसे भी ये नॉर्मली नहीं करना चाहिए, किसी का भी काजल, आईलाइनर वगैरह नहीं यूज़ करना चाहिए, पर इस केस में तो खैर खास एहतियात बरतनी बहुत ज़रूरी है। तो एक तो बात ये है आपके लिए जो हेल्थ पर्सपेक्टिव, हेल्थ सबसे ज़रूरी है। सेकंड चीज़, आ, हमारे पूरे भारत में फ़िलहाल एक बहुत बड़ी चर्चा का विषय है, ये मैंने कल के करंट अफेयर में आपको ब-, बताया भी था कि रेलवे स्टेशन पर 25,000 करोड़ रुपए का इन्वेस्टमेंट हुआ है और अमृत भारत स्टेशन योजना के तहत 508 रेलवे स्टेशन के पुनर्विकास का शिलान्यास किया गया है। इनमें नरेंद्र मोदी जी के द्वारा ही किया गया है वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के माध्यम से। रेल मंत्री अश्विनी वैष्णव, इसके अलावा जो है ना कैबिनेट रेल कोयला एवं खनन मंत्री है जिनका नाम राव साहब पाटिल दानवे है, और केंद्रीय रेल एवं वस्त्र राज्य मंत्री है दर्शना, अ, जरदोश। ये सभी जो है ना इस पे, अ, इस अवसर के ऊपर शामिल थे। अब बहुत सारा सुधार होगा इन रेलवे स्टेशन पे, पर आप हरियाणा से रिलेटेड अगर बात करते हो तो सबसे पहले मैं आपको ये क्वेश्चन को डिटेल बताऊं उससे पहले लास्ट लेक्चर में आपके एक क्वेश्चन दिया था मैंने, उस क्वेश्चन का तो आंसर खैर आपने दे ही दिया था, पर 2014 से 2023 तक हरियाणा में कुल कितने आरओबी और आरयूबी बने हैं। अब ये आरओबी क्या होते हैं और आरयूबी क्या होते हैं? आरओबी रेलवे ओवरब्रिज और R U B railway under bridge. तो ये टोटल हरियाणा में बने हैं एक सौ बहत्तर बने हैं। Are you बी का मतलब आप जानते हो ना, जैसे ये वाला टाइप जो है ना, ये are you बी है, ऊपर से रेलवे लाइन गुजर रही है और ये इसके नीचे से जो है ना रोड निकाल दिया। और ये जो ऊपर वाला फोटो दिख रहा है ये are you बी है, रेलवे नहीं सॉरी ये आर ओ बी है आपका, ये, आ, ये वाला, ठीक है ना, रेलवे अंडर ब्रिज और रेलवे ओवर ब्रिज, ठीक है ना। ये ऊपर वाला तो ओवर हो गया और ये वाला अंडर ब्रिज हो गया आपका, ठीक है। ये टोटल देखो 2009 से 2014 में तो केवल छह ही बने थे, लेकिन 2014 से 2023 के बीच में 33 बन गए ये। और 2009 से 14 के बीच में ये 26 बने थे, लेकिन 14 से 23 के बीच में एक सौ उनतालीस बन गए ये रेलवे अंडर ब्रिज। ये इस टाइप वाले अंडर ब्रिज थोड़े ज़्यादा बने हैं। अब आप कहोगे सर ये 2023 से 14 से 23 के बीच का आंकड़ा क्यों है, इसके साथ ही क्यों कंपेयर कर रहे हैं? क्योंकि आप सबको अच्छे से पता है ये कंपेयर करने की वजह कांग्रेस और बीजेपी, ये थोड़ा यहाँ पे पॉलिटिकल बात है, ठीक है। खैर हमारे लिए ये वाला पॉइंट इंपॉर्टेंट है। अब रेलवे से रिलेटेड बहुत सारी चीज़ें हैं, जैसे कि हरियाणा में रेलवे से रिलेटेड इन्वेस्टमेंट और रेल नेटवर्क को बढ़ावा दिया ही जा रहा है। 2014 से 24 के बीच में 561 किलोमीटर के 8 सर्वे हो चुके हैं, 111 किलोमीटर के नए लाइन जो है ना वो प्रोजेक्ट कंप्लीट हुए हैं, इक्यावन किलोमीटर रेल लाइन का जो है ना वो डबल हो गई है, दोहरीकरण जिसको बोलते हैं। 370 किलोमीटर रूट का इलेक्ट्रिफिकेशन विद्युतीकरण हुआ और 240 किलोमीटर पर काम जारी है। मैं आपको एक बात बताता हूँ, यहाँ से इंपॉर्टेंट पॉइंट है कि हरियाणा राज्य भारत का पहला राज्य बना है जिसने 100% रेलवे लाइन का इलेक्ट्रिफिकेशन कर दिया है, विद्युतीकरण कर दिया है। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट पॉइंट है ये, ध्यान रखिएगा आप लोग। हरियाणा के अंदर रेलवे से रिलेटेड अगर बजट की बात करते हैं तो ये भी 613 परसेंटेज में इंक्रीमेंट है। 2009 से 14 में 315 करोड़ था और 14 से 24 के बीच में जो है ना वो बाईस करोड़ है। तो लगभग देखा जाए तो रेलवे के बजट को 613 परसेंटेज का इंक्रीमेंट दिखाई दे रहा है यहाँ पे। अच्छा, हरियाणा समेत टोटल पूरे भारत के 508 अमृत भारत स्टेशन नए भारत की नई पहचान के लिए इनका उद्घाटन हो चुका है। रेवाड़ी है, रोहतक है, फरीदाबाद है, इनके समेत टोटल 15 रेलवे स्टेशन हैं। इनमें बेहतर लाइटनिंग सुविधा होगी, सर्कुलेटिंग एरिया होगा, दिव्यांगजन के लिए एक प्रॉपर स्टेशन बिल्डिंग होगा, मतलब दिशा निर्देश भी प्रॉपर होगा, फूड कोर्ट भी बहुत अच्छा हो जाएगा, शॉपिंग कॉम्प्लेक्स हो जाएगा, वेटिंग एरिया वगैरह, ये सब बातें मैं आपको लास्ट लेक्चर में बताया था। मॉडर्न फैसिलिटी जैसे कि आप कहिएगा फ्री वाईफाई है, वेटिंग रूम का है, लाइटनिंग वगैरह, ये सब कुछ इम्प्रूव हो जाएगा। जैसे एक एयरपोर्ट पे होता है कुछ उस टाइप से ही जो है ना इनको सुधार किया जाएगा। ये पंद्रह स्टेशन कौन से हैं वैसे? ये पंद्रह स्टेशन में कालका है, अंबाला सिटी है, यमुनानगर जगाधरी है, सोनीपत है, रोहतक है, हिसार आता है, जींद जंक्शन है, नरवाना है, भिवानी है, सिरसा है, बहादुरगढ़ है, नारनौल है, पटौदी है और रेवाड़ी और फरीदाबाद। इन पे 2023-24 के लिए हरियाणा ने वैसे बाईस करोड़ का एक बजट दिया था, जो कि अपने आप में भी रिकॉर्ड था।
अच्छा, चंडीगढ़ में अभी प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी का जो कार्यक्रम था, इन इसको लाइव भी देखा था। जो पंजाब के राज्यपाल और चंडीगढ़ के एडमिनिस्ट्रेटर है बनवारी लाल पुरोहित और हरियाणा के मुख्यमंत्री जी ने, ठीक है। तो ये बात याद कर लेना है आपको। और हरियाणा ने लगभग बीस हजार करोड़ और वर्तमान वित्तीय वर्ष में पच्चीस सौ करोड़ के प्रोजेक्ट हरियाणा को रेलवे से मिले तथा हरियाणा के योजनाओं को निरंतर विकास करने के लिए केंद्र सरकार से इतना इंफ्रास्ट्रक्चर के लिए पैसा मिला है। ये ज्ञानचंद गुप्ता है, हरियाणा विधानसभा के अध्यक्ष। ये पंजाब के और चंडीगढ़ के राज्य उप, मतलब चंडीगढ़ के तो प्रशासक हुए, पंजाब के राज्यपाल हुए बनवारी लाल पुरोहित, और ये तो हरियाणा के सीएम हैं ही, आपको पता ही है। भारत के प्रधानमंत्री जी ने वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के माध्यम से पाँच सौ आठ अमृत भारत स्टेशन योजना को लॉन्च किया या यूं कहिएगा स्टार्ट किया है ये। ऐसे बाकी राज्यों के अंदर भी इस तरीके से कुछ छवि देखने को मिली। अच्छा, रेवाड़ी के अंदर वंदे भारत रेलवे का रुकना भी स्टार्ट हो गया है, ये भी मैंने आपको पढ़ाया होगा, ठीक है ना, कि वंदे भारत रेलवे जो है अब रेल ट्रेन है ये रेवाड़ी में रुकेगी। दिल्ली से जब जयपुर जा रही है तो बीच में इसका स्टॉपेज अब होने वाला है, कहाँ पे, रेवाड़ी के अंदर। इसके अलावा एक और इंपॉर्टेंट है H S I I D C. चलो इसका फुल फॉर्म बताओ या इसके बारे में डिटेल से बताओ कमेंट में मुझे तुम लोग। और इसके द्वारा हरियाणा के अंदर सिरसा के अंदर एक नया अपशिष्ट उपचार केंद्र जो होता है ना आपका, जैसे कि सॉलिड वेस्ट मैनेजमेंट सेंटर होता है आपका, या जो कचरा होता है उसको मैनेज करने के लिए, उसका उद्घाटन किया है हरियाणा के डेप्यूटी सीएम दुष्यंत चौटाला ने अभी हाल ही में। काफ़ी महंगा ये छः सात करोड़ के रुपए का आसपास का प्रोजेक्ट था ये। अगला क्वेश्चन है कि सीसीटीएनएस रैंकिंग में हरियाणा ने फिर से कौन सा नंबर ले लिया, पहला नंबर ले लिया। इस बार भी हरियाणा के कितने नंबर आए हैं, हंड्रेड परसेंट आए हैं। आपने ये दो तीन बार रैंक पढ़ ली है, अभी रिसेंट रैंकिंग में भी हरियाणा ने हंड्रेड परसेंट नंबर लिया है हरियाणा पुलिस ने। ये रैंकिंग हर महीने निकाला निकाली जाती है भारत सरकार के द्वारा, और इसी रैंकिंग में मई महीने से लगभग नंबर वन पे ही हरियाणा ही बना हुआ है। मई, जून, जुलाई, अगस्त, ठीक है ना, अब तो अगस्त आ गया, खैर जुलाई की रैंकिंग है ये, तो हंड्रेड परसेंट नंबर लिए हैं हरियाणा ने। हरियाणा के डीजीपी का नाम क्या है, प्रशांत कुमार अग्रवाल है। ये पंद्रह अगस्त को रिटायर्ड होने वाले हैं, ठीक है। और इसका मतलब क्या होता है, इसका मतलब है डिजिटल तरीके से अपराधियों की ट्रैकिंग या पुलिस की जांच के मामले में हरियाणा नंबर वन पे है, ठीक है। तो ये पॉइंट आपको याद रखना है। दूसरे नंबर पे कौन है वैसे, दूसरे नंबर पे यूपी है, ये भी याद रखना आप लोग। हरियाणा के तीरंदाज ऋषभ ने चीन के किस गेम में ब्रॉन्ज मेडल जीता है? तो हरियाणा के तीरंदाज ऋषभ ने अभी रिसेंटली चाइना के अंदर वर्ल्ड यूनिवर्सिटी गेम्स हुए थे, वहां पे ब्रॉन्ज मेडल जीता है। ऑप्शन नंबर ए इस सवाल का बिल्कुल ठीक है। सोनीपत के आर्चर खिलाड़ी हैं ऋषभ यादव, इन्होंने ब्रॉन्ज मेडल जीता है, ठीक है। इसके अलावा आप सबको याद रहना चाहिए फरीदाबाद के आदर्श सिंह है और ज्वाइंट विद पंजाब शूटर्स, ठीक है ना, पंजाब के शूटर है जिनका नाम है विजयवीर सिंधु, और एक इनके अलावा जो है ना उदयवीर संधू, इनके साथ मिलकर सिल्वर मेडल जीता था men's 25 metre pistol rapid fire event के अंदर। इसके अलावा जो है ना आपकी एक संगीता है हिसार की, इन्होंने भी ब्रॉन्ज मेडल जीता है इसके अंदर।
इसके अलावा आपको याद रखना है यशस्विनी देसवाल है, इन्होंने भी जो है ना शूटिंग का करियर स्टार्ट किया और जो है ना इन्होंने भी मेडल जो है ना जीते हैं। मनु भाकर ने भी मेडल जीता था, मैंने आपको थोड़े दिन पहले ही पढ़ाया था, ठीक है ना। फरीदाबाद की तनिषा वर्मा है और और भी खिलाड़ी हैं कई सारे यहाँ पे, रीटा है, उन्होंने भी मेडल जो है ना जीता है यहाँ पे आपका। हरियाणा अभी क्रैच पॉलिसी लाने वाला देश का कौन सा राज्य बन गया है? हरियाणा पहला राज्य बना है क्रैच पॉलिसी को लाने वाला। राज्य मंत्री कमलेश ढांडा ने क्रैच नीति को लेके अभी राज्य सरकार में कामकाजी महिलाओं को ध्यान में रख के नीति बनाई है, जिसके तहत छः साल छः महीने से छः साल तक के बच्चे को क्रैच में आठ से दस घंटे तक रखा जाएगा। क्रैच में कुशल और प्रशिक्षित कर्मी लगाए जाएंगे। क्रैच वर्कर को पंद्रह हजार रुपये और सहायिका को साढ़े सात हजार रुपये महीने में वेतन के रूप में दिया जाएगा। इस विभाग की अतिरिक्त मुख्य सचिव का नाम है सुमिता मिश्रा। इसके अनुसार राज्य में 50 से ज़्यादा कर्मचारी वाले सभी संस्थान जो है वहां पे क्रैच खोलना अनिवार्य कर दिया है। मान लेते हैं कोई भी ऐसी जगह है जहां पे 50 या 50 से ज़्यादा जो है ना कर्मचारी काम कर रहे हैं, वहां पे क्रैच होना नेसेसरी है। यही है क्रैच पॉलिसी एक्चुअली, जहाँ पर बच्चों को खेलने का सामान, खिलौने, पौष्टिक भोजन, नियमित स्वास्थ्य जांच, टीकाकरण, सोने की व्यवस्था, शिक्षा, शारीरिक ध्यान, ठीक है ना, सामाजिक और भावनात्मक विकास, इसके लिए इंतजाम किए जाएंगे। मुख्यमंत्री जी ने 500 क्रैच खोलने के निर्देश पहले ही जारी कर दिए हैं। हरियाणा में अब तक 16 जिलों में एक सौ पैंसठ क्रैच जो है ना चालू किए जा चुके हैं और इन्हें नई पॉलिसी के तहत अभी अपग्रेड किया जाएगा। और क्रैच महीने में 26 दिन तक खुले रहेंगे। बच्चों की सुरक्षा के लिए अभिभावकों और स्टाफ के पहचान पत्र भी जो है ना यहाँ पे स्पेशली बनाया जाएगा। कोई भी बच्चे को यहाँ पे अकेला नहीं रहने दिया जाएगा। सुबह का नाश्ता, दोपहर का भोजन, शाम के लिए स्नैक्स वगैरह, उन सब का खर्चा सरकार ही देने वाली है। साफ सफाई के लिए हर महीने जो ना एक हज़ार रुपये दिए जाएंगे। बच्चों में क्रैच में सोने के लिए और फीडिंग रूम भी बनेंगे, जैसे छोटा बच्चा छः महीने तक का, तो उनके लिए भी। और क्रैच में बेसिकली कामकाजी महिलाओं के लिए उस क्रैच और जहां काम करती है उसके बीच की दूरी केवल 500 मीटर ही रखी जाएगी। और क्रैच के लिए जिस परिवार की वार्षिक आय एक लाख रुपए से कम है, उनके प्रत्येक बच्चे के लिए पचास रुपये, एक लाख अस्सी हजार पर सौ रुपये, एक लाख अस्सी हजार से तीन लाख रुपए ढाई सौ रुपये और तीन से पाँच लाख रुपए पर साढ़े तीन सौ रुपये और पाँच लाख से ज़्यादा पे पाँच सौ रुपये हर महीने देने होंगे। मतलब मान लो कोई महिला काम कर रही है और वो बच्चा क्रैच में छोड़ के आ रही है, तो उसके एक लाख रुपए से कम अगर इनकम है तो उसको पचास रुपये हर महीने देने पड़ेंगे उसको बच्चे के लिए, और उस हिसाब से आगे सैलरी के हिसाब से जो है ना ये पैसे उनको देने पड़ेंगे ये, ठीक है। किस आयोग के मल्टी डायमेंशनल पॉवर्टी इंडेक्स 2023 के अनुसार हरियाणा में चार साल में 4.81 लोग गरीबी से बाहर आए हैं? तो ये नीति आयोग का भी recently multi dimensional poverty index आया था, उसी के अंदर ये रैंक दिखाया गया है, ठीक है, जिसमें गरीबी से लोग बाहर आए हैं। इस रिपोर्ट के अनुसार देश में 2015-16 के मुकाबले 2019 से 21 में गरीबी के आंकड़ों में गिरावट आई है। इस रिपोर्ट के अनुसार 24.85% से घट घटकर चौदह पॉइंट नौ छः परसेंटेज रह गई, यानी कि लगभग दस परसेंटेज। और हरियाणा के अंदर जो है ना ये आंकड़ा ग्यारह पॉइंट आठ आठ परसेंटेज था, लेकिन अब यह आंकड़ा हो गया सात पॉइंट सात परसेंटेज। बड़ा ही इंपॉर्टेंट स्लाइड है, स्क्रीनशॉट रख के अपनी कॉपी पे नोट्स बना लेना। मतलब अब हरियाणा में चार पॉइंट आठ एक परसेंटेज जो है ना उससे अधिक की गिरावट देखने को मिली है हरियाणा में। और 2015-16 के मुकाबले 2019-20 गिरावट तो हुई हुई है, ये आंकड़े भी आपको पता लग गए। इनमें सबसे जिन आंकड़ों में गिरावट की जगह वृद्धि देखने को मिली, मतलब अगर बाकी जिलों की बात करें तो उनमें तो चलो कमी हुई है, लेकिन अंबाला और यमुनानगर में जो है ना गरीबी बढ़ी है, ऐसा आंकड़ा देखा गया है, ठीक है। दो जिलों में हरियाणा में गरीबी बढ़ गई है। यमुनानगर के आंकड़े हैं जीरो पॉइंट दो चार परसेंटेज और अंबाला में एक पॉइंट आठ परसेंटेज गरीबी जो है ना बढ़ी है। बाकी ये जिले हैं जिनमें क्या क्या रहा है आंकड़ा, खैर इतना तो आपको इतना डिटेल से जानना नीड नहीं है, ठीक है। अच्छा, अगर आप लोग चंडीगढ़ पीआरटी की तैयारी कर रहे हैं तो आप लोग Star IQ Application पे जाइएगा, बाइलिंगुअल आपको वीओडी बैच मिलेगा। एचएसएससी ग्रुप डी की तैयारी कर रहे हैं तो आपको ये भी एक स्पेशल बैच मिलेगा Star IQ Application पे, आप इन दोनों बैचेस को ज्वाइन कर सकते हैं, ठीक है ना, ऑथेंटिक कंटेंट के लिए। चलो दोस्तों, इसी के साथ ये सेशन समाप्त करता हूँ। आपके लिए क्वेश्चन है कि थ्री डी फिल्म देखने के लिए चश्मों में क्या यूज़ किया जाता है? डबल लेंस यूज़ करते हैं, उत्तल है, अवतल है, पोलराइज्ड, कौन सा लेंस यूज़ करते हैं बताइएगा आप लोग। मिलता हूँ आप लोगों को मैं अपनी अगली क्लास में, तब तक के लिए अपना ख्याल रखना। Star IQ चैनल को सब्सक्राइब करना, एप्लीकेशन डाउनलोड नहीं कर रखा है तो एप्लीकेशन को भी आप डाउनलोड कर सकते हैं। शुक्रिया, राधे राधे।